हाय फ्रेंड्स, आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा का जो विषय बनाया है, पॉइंट ऑफ डिस्कशन है, वो इंडियन इकोनॉमी की रिकवरी वो कैसे देखने को मिल सकती है आफ्टर पेंडेमिक सिचुएशन, जब इंडिया में कोरोना वायरस का जो प्रकोप चल रहा है उस पर अगर कंट्रोल हो जाता है तो इंडियन इकोनॉमी किस प्रकार से ग्रो कर पाएगी, इन सारी बातों पर चर्चाएँ हम लोग करेंगे और वो कौन-कौन से सेक्टर होंगे जो रिकवरी में काफ़ी लीड करेंगे और उससे रिलेटेड कौन-कौन से स्टॉक हैं जिसमें हम लोगों को निवेश करने से फ़ायदा हो सकता है, इन सारी बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो, तो जो न्यूज़ आ रही है दोस्तों वो ऑस्ट्रेलिया से निकल करके आ रही है और ये कोरोना से रिलेटेड न्यूज़ है दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया के अगर हम लोग पेंडेमिक ग्राफ को देखें तो जो इनका फर्स्ट वेव आया था वो लास्ट ईयर मार्च में पिक किया था, उसके बाद सेकेंड पिक इनका आया था लास्ट ईयर अगस्त में, और उसके बाद जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया में पेंडेमिक काफ़ी कंट्रोल में आ चुका है और इसके चलते जो वहाँ पर मार्केट खुलने लगे हैं, लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है। हालांकि गवर्नमेंट और पब्लिक द्वारा अभी भी सारे प्रिकॉशन और प्रोटोकॉल फॉलो किए जा रहे हैं, लेकिन इससे बहुत सारे जो इकोनॉमिकल कंडीशन है वो बदलते हुए देखने को मिल रहे हैं। और अगर इसके न्यूज़ पर हम लोग दोस्तों नज़र डालें तो यहाँ पर साफ-साफ देखने को मिल रहा है कि ऑस्ट्रेलिया जो कि अभी बिजनेस के मामले में वर्ल्ड से कटा हुआ है, उसके जो ग्रोथ आते हुए देखने को मिल रहे हैं वो काफ़ी हाई ग्रोथ है और उनके खुद के कंट्री से आते हुए हम लोग देख पा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या-क्या हो रहा है उस पर भी नज़र डाल देते हैं। तो Australian economy pre Covid level पर तकरीबन 1.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर के आसपास हुआ करती थी, जबकि अभी ये उससे कई गुना ज़्यादा होते हुए देखने को मिल रही है। वहीं पर अगर इनके अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें वो प्री कोविड लेवल पर 5.1% हुआ करती थी, उसमें भी हम लोग देख रहे हैं कि पोस्ट कोविड ये 5.1% हो गया है, तो अपने ये प्री कोविड लेवल के आसपास पहुंच गई है। ऑस्ट्रेलिया में जो रिकवरी देखने को मिल रही है वो फास्टेस्ट रिकवरी देखने को मिल रही है। और ये रिकवरी कहाँ से आ रही है दोस्तों, तो ये रिकवरी इनके हाउसिंग सेक्टर से देखने को मिल रही है, रिटेल से देखने को मिल रही है, कंज्यूमर ड्यूरेबल से देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं हम लोग ये मान के चलें दोस्तों कि जब इंडिया में भी कोरोना पर लगाम लगेगा और ये कंट्रोल में आएगा तो जो रिकवरी देखने को मिलेगी इंडियन इकोनॉमी में वो भी इन्हीं सेक्टरों से हम लोग आता हुआ देख पाएंगे, ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ कर सकते हैं। तो दोस्तों जब ऐसा होगा, कोरोना कंट्रोल में आएगा तो वो कौन-कौन से स्टॉक हो सकते हैं। तो हम लोग बात करें हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर की कंपनी एचडीएफसी के बारे में, जिसमें हम लोग काफ़ी तेज़ी बनता हुआ देख पाएंगे। एफएल इंडिया जो कि ऑनलाइन बिजनेस करती है, वहाँ पर हम लोगों को तेज़ी बनता हुआ देखने को मिल सकता है। रूट मोबाइल जो कि ऑनलाइन बिजनेस में है, वहाँ पर भी तेज़ी बनते हुए हम लोग को देखने को मिल सकती है। डी मार्ट जो कि रिटेल चेन चलाती है, वहाँ पर हम लोगों को काफ़ी तेज़ी बनते हुए देखने को मिल सकती है। तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक हो सकते हैं जो कि अभी मेरे जहन में नहीं आ रहे हैं। आप के पास अगर कोई आइडिया हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जा कर के आप भी कुछ स्टॉक के बारे में मुझे भी बताएं, जिससे कि मैं आगे उन पर वीडियो बना सकूं। लेकिन इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जो स्टॉक लेकर के आए हैं जिस पर हम लोग चर्चा करेंगे आज, वो है एचडीएफसी। तो अब हम लोग सीधे इसके जो प्राइस हैं वो कितने चल रहे हैं उस पर हम लोग नज़र दे देते हैं। एचडीएफसी अभी 2500 रुपीज़ पर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर इसके 52 वीक हाई की बात करें तो ये तकरीबन 2900 के आसपास है। तो ये अपने 52 वीक हाई से काफ़ी नीचे अभी ट्रेड कर रहा है। लेकिन अगर 52 वीक लो की बात करें तो ये 1600 देखने को मिल रहा है और इन स्तरों से ये काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रहा है। और अगर हम लोग इसके चार्ट पर नज़र डालें शॉर्ट टर्म के लिए तो वहाँ पर क्या स्थिति है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि जब एचडीएफसी के एनुअल रिजल्ट आए थे उस लेवल से ये स्टॉक लगातार गिरावट के मोड में चल रहा था। बीच में इसमें तेजी आई, उसके बाद फिर ये गिरावट में ही चल रहा है। अगर ओवरऑल ट्रेंड बोले शॉर्ट टर्म में तो ये देखिए साइडवेज मोमेंट देता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अब दोस्तों अब हम लोगों ने ये जान ही लिया है कि जब रिकवरी आएगी मार्केट में, जब कोरोना पर लगाम लगेगा तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां लीड करते हुए नजर आएंगी और रियल एस्टेट से भी कुछ स्टॉक जिसके फंडामेंटल्स काफ़ी मजबूत हैं वहाँ से भी हम लोगों को काफ़ी तेज़ी होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो अब इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए, अगर इसमें तेज़ी आती है तो ये स्टॉक किस स्तर तक जा सकता है, इन सारी बातों पर हम लोग अभी चर्चा करेंगे वीडियो के आगे में। तो सबसे पहले हम लोग इसके जो फंडामेंटल्स हैं एचडीएफसी के उसको एक बार चेक कर लेते हैं कि कोविड के चलते इसके रिजल्ट में क्या इम्पैक्ट पड़ा है। उसके बाद फिर हम लोग इसके टेक्निकल चार्ट पर डिस्कशन करेंगे। एचडीएफसी के स्टैंड अलोन रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर मार्च क्वार्टर में इनके सेल्स में ये देखिए ये तकरीबन 48,000 देखने को मिल रहा है, जो कि लास्ट ईयर मार्च क्वार्टर से ये कम है, यानी कि इनके सेल्स में हम लोगों को पेंडेमिक की वजह से डिग्रोथ देखने को मिला है।
और अगर इसके पास्ट के पीरियड के रेवेन्यू ग्रोथ को देखें दोस्तों तो कभी भी इसके रेवेन्यू में हम लोगों को डिग्रोथ देखने को नहीं मिला है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि पेंडेमिक की वजह से एचडीएफसी के रिजल्ट इम्पैक्टेड हुए हैं। अब हम लोग ये भी देख लेते हैं कि इसके नेट प्रॉफिट में भी कमी हुई है या नहीं एनुअल बेसिस पर, तो नेट प्रॉफिट में भी हम लोग देख रहे हैं कि इसमें डिग्रोथ देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा कि हाउसिंग सेक्टर में बूम आ सकती है, तो इसका फ़ायदा कहीं ना कहीं एचडीएफसी जो कि सबसे बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है और इंडिया में सबसे ज़्यादा ये टर्नओवर करने वाली कंपनी है, तो इसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा भी मिलेगा जब भी मार्केट में रिकवरी आएगी और सबसे तेज गति से ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ हम लोग को देखने को मिल सकता है, ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ कर सकते हैं। तो वापस हम लोग आते हैं दोस्तों चार्ट पर कि चार्ट पर क्या स्थिति बन रही है एचडीएफसी की। तो अगर लॉन्गर पीरियड में हम लोग देखें तो ये स्टॉक लगातार बुल फेज में चल रहा है, ये देखिए लगातार बुल फेज में चल रहा है। तो दोस्तों अब हम लोग इस स्टॉक में क्या करें, तो हम लोगों को इस स्टॉक में अभी ज़रूर खरीदारी करके चलना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक जो है अपने 200 डेज एमा से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जबकि इसके 50 डेज एमा और 100 डेज एमा के आसपास ही ये ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है और साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा है। तो जब इसमें तेजी आएगी दोस्तों तो जो इमीडिएट इनको रेसिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा वो तकरीबन 2659 का लेवल देखने को मिल रहा है। लेकिन इस लेवल को डिस्कशन करने से पहले इसके हम लोग मंथली चार्ट को भी देख लेते हैं कि मंथली चार्ट में क्या स्थिति बन रही है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मंथली चार्ट में ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर होता है किसी भी मजबूत फंडामेंटल वाले स्टॉक के लिए। इस प्रकार के स्ट्रक्चर के बाद अक्सर ये देखा गया है कि स्टॉक में काफ़ी तेज़ी देखने को मिलती है। तो तेज़ी कब आएगी दोस्तों ये तो पता नहीं है, लेकिन ये स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा देखने को लग रहा है कि कभी भी इस स्टॉक में ब्रेकआउट आ सकता है जब भी मार्केट का सेंटीमेंट एचडीएफसी के लिए पॉजिटिव होगा। अब वहीं पर अगर हम लोग बात करें दोस्तों वीकली चार्ट की, तो वीकली चार्ट में हम लोग क्या देख रहे हैं, वीकली चार्ट में भी ये स्टॉक जो है साइडवेज मूवमेंट देता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों टारगेट की। तो अभी हम लोगों ने देखा था कि इसका स्ट्रांग जो रेसिस्टेंस देखने को मिलेगा वो 2659 के लेवल पर देखने को मिलेगा, और जब भी ये स्टॉक 2659 के लेवल को तोड़ करके ऊपर निकलेगा तो इमीडिएट जो टारगेट हम लोग देख पाएंगे एचडीएफसी में वो तकरीबन 3217 या अगर हम लोग बोले लमसम ये 3200 के आसपास जाता हुआ देखने को मिल सकता है, ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने मेरे वीडियो को वॉच किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपकी भी राय एचडीएफसी के बारे में कुछ है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर लिखें। और बहुत सारे स्टॉक की चर्चा हमने अपने वीडियो में की जो कि रिकवरी में अच्छा मोमेंटम दिखा सकता है। तो इसके अलावा भी आपके जहन में कोई किसी स्टॉक का नाम चल रहा हो जो कि रिकवरी में तेज़ी दिखा सकता है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर कमेंट करें। और दोस्तों आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करेंगे, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।